श्याम नाम के जंगल में सालों पहले एक सेर रहता था वह सेर काफी चलाग था इसे हर एक जानवरों से दोस्ती करके उसका फाइदा उठाने में खुब मज़ा आता था सेर सबसे अपना काम करवाने के बाद दूसरे को जरूरत परने पर फीट दिखा देता था जंगल में सभी को पता चल चुका था कि सेर सबसे दोस्ती करके अपना मतलब निकालता है और फिर दूसरों को मदद नहीं करता अब सभी लोग उस सेर से दूर रहने लगे जंगल में दोस्तों की तलास में घुमते घुमते बहुत समवित गया लेकिन सेर को कोई नहीं मिला एक दिन वो जब अपनी गुफा में जा रहा था तो उसने देखा एक बुढ़ा भालू भी उसकी गुफा के पास घर बना कर रहा है उसके मन में हुआ कि इस बार भालू से दोस्ती करके उसका फाइदा उठाने में बड़ा मजा आएगा रोज सेर यही सोचता था कि किसी तरह भालू से बात हो जाए दो तीन दिन बित गए लेकिन उसे भालू से बात करने का कोई बहाना नहीं मिला एक दिन उसने देखा कि भालू तो बुढ़ा है उसके मन में हु हो गए हो तो अपने लिए खाना कैसे जुठाते हो भालू ने चिरिया को बताया पहले तो मैं मचली पकर कर खा लेता अब मैं ऐसा नहीं कर पाता इसका मतलब यहां नहीं है कि मैं भुका ही रहता हूं मैं अब सहत खाता हूं उसका स्वाद बहुत ही अच्छा है इसके से दोस्ति करके मैं सहत का स्वाद चक सकता हूं इसी सोच के साथ शेर ने एक योजना बनाई उस योजना के तहट भालू के पास गया और कहने लगा अपने मुझे पहचाना आप जब जब जबान थे तो अपने मुझे एक दिन कुछ मचलिया तलाव से निकाल कर खिलाई थ की है मैं हर बार खो जाता था और आपसे ही तक रागा था भालू को कुछ याद नहीं आ रहा था उसने सोचा कि इतने सालों पुराणी बात है हो सकता है कि कभी इसकी मैंने मदत की हो भालू सोची रहा था कि तब-ρोन ने कहा अच्छा में चलता हूं कभी को जोरत हो THो तो उसे ने सोचा चलो कोई तो है जिससे बापते कर सकते हैं अगले दिन सेर ने भालू से बाच्चित शुरू करी इसी तरह सेर धीरे धीरे भालू से दोस्ति करने लगा एक दिन शेर ने भालू को अपने घर पे खाने पर बुलाया इधर भालू खाने का निमतन मिलने से बरा खुश था उधर शेर ने सोच लिया था कि किसी तरह वो भालू को रात को खाना खाने नहीं देगा उसके मन में था किम मैं अपना खाना किसी को क्यों खाने दू मैं एक ही थाली में खाना लगाऊंगा और उसे जल्दी खत्म कर दूँगा रात के समय जब भालू आया तो सेर ने ऐसा ही किया एक थाली में खाना लेकर आया दोनों साथ में खाने के लिए बैठे भालू बुढ़ा था तो वो अराम से खाना शुरू करने लगा तभी सेर ने तेजी से खाना शुरू किया और कुछी ही समय में खाना खत्म कर दिया भालू बहुत निरास हुआ सेर ने कहा दोस्त मैं ऐसे ही खाना खाता हूँ दुखी मन से भालू वापस अपने घर आ गया अगले दिन चिडिया ने भालू से पूछा क्या हुआ तुम इतने दुखी की हो भालू ने रात को सेर के घर में हुई सारी बाते बता दी चिडिया ने हस्ते हुए पूछा तुम्हें पता नहीं सेर कैसा है वो हमेशा सबसे दोस्ति करता है और फिर उसका फाइदा उठा कर चला जाता है वो कभी किसी की मदद नहीं करता अब तुम्हें किसी तरकीव से उसे सबक सिखाना चाहिए इतना कहकर चिडिया वहां से उड़ गई भालू ने भी ठान ली वो अब सेर को सबक जरूर सिखाएगा इसी सोच के साथ भालू एक बार फिर सेर की गुफा में गया उसने बिल्कुल समाइन दरीके से उससे बाते की उसने सेर को लगने ही नहीं दिया की उसे रात की बात का फुरा लगा हो दोनों बाते करने लगे बातों ही बातों में सेर ने भालू से पुछा दोस्त तुम अपना रोच का खाना कहां से लाते हो भालू ने सेर को सबक सिखाने का मौका मिल गया उसने कहा तुम्हें सहत खाना है इतनी सी बात तुम रात को मेरे घर पे खाने पर आ जाना मैं तुम्हें सहत खिला दूँगा सेर बारा खुस हुआ वो रात होने का बेसबरी से इंतजार करने लगा रात होते ही सेर तेजी से भालू की गुफा की तरफ बढ़ा सेर के आते ही भालू ने उसका स्वागत किया और बैठने के लिए कहा उसके बाद भालू ने अपने घर का दरवाजा बंद कर दिया सेर ने पूछा तुम दरवाजा क्यों बंद कर रहे हो भालू ने कहा अगर सहथ की खुसवू किसी और ने सुन ली तो वो यहाँ आ जाएगा इसे लिए दरवाजा बंद करना जरूरी है अब भालू ने मधुमख्यों का एक छत्ता लाकर सेर के सामने रख दिया और कहा इसी के अंदर सहथ है जैसे ही सेर ने उसके अंदर मुठ आला तो उसे मधुमख्यों ने काटना सुरू कर दिया उसके पूरे चेहरे पर सुजन हो गया शेर जिस और भी भागता मधुमख्या उधर पिछा करती आखिर में सेर ने भालू से पूछा तुमने मुझे बताया क्यों नहीं की सहथ कैसे खाना है भालू ने तम तम आते हुए जवाब दिया मैं सहथ ऐसे ही खाता हूँ सेर समझ गया कि भालू ने उससे बदला लिया है इसलिए वो वहाँ से चुपचाप चला गया कहानी की सीख सेर और भालू की कहानी से यह सीख मिलती है कि अगर किसी से मदद लो तो उसकी मदद करने के लिए तयार भी रहो हम दुसरों के साथ बुरा करेंगे तो हमारे साथ भी बुरा ही होगा क्योंकि कर्म किसी को नहीं छोड़ता कैसा लगा यह कहानी कमेंट में जुरूर बताना लाइक एंड सस्क्राइब